Hello students, how are you? I hope you are well. So today we are going to discuss chapter 10, the ing form of the verb, and I am having the book with me, Learnwell English Grammar Class 6. So this is a very interesting chapter, definitely you will enjoy it. तो let us सी कि आईएनजी फॉर्म, वर्ब की फॉर्म, वर्ब आपको पता है ना, जैसे कोई भी एक्शन होता है ना, तो उसमें आईएनजी फॉर्म हम पढ़ेंगे। तो टू टाइप है हमारे पास इसमें, एक तो gerund है, सेकंड क्या है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है, ठीक है। तो अब gerund और प्रेजेंट पार्टिसिपल में क्या होता है बच्चे कि gerund में भी वर्ब के फॉर्म में आईएनजी लगता है और प्रेजेंट पार्टिसिपल में वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगता है। तो इंटरेस्टिंग बात क्या है कि भाई हमें कैसे पता लगेगा कि कौन सा आईएनजी gerund है, कौन सा प्रेजेंट पार्टिसिपल है। तो उसके लिए आपको क्या चीज़ ध्यान रखनी है कि जो आपकी बुक में देखो आप साथ के साथ मेंशन कर सकते हो, जैसे अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ जो आईएनजी है ना, अगर वो एज ए नाउन यूज़ किया है या फिर एज ए वर्ब यूज़ हुआ है, ठीक है, दोनों ही याद रखने की एज ए नाउन या एज ए वर्ब है तो वो क्या है आपका gerund है। और अगर वो एज ए जो वर्ब के साथ आईएनजी है ना, अगर वो एज ए एडजेक्टिव यूज़ हुआ है, मतलब कि किसी नाउन की क्वालिटी की तरह के यूज़ हुआ है, तो वो प्रेजेंट पार्टिसिपल बन जाती है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी है जो। मैं एक बार फिर आराम से रिपीट करती हूँ। जैसे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी है, ठीक है, दो से दो चीज़ हो सकती है, तो वो gerund हो सकता है या फिर प्रेजेंट पार्टिसिपल, ठीक है। अगर as a noun, as a noun मतलब बोले तो जैसे अगर एज ए सब्जेक्ट यूज हो रहा है, ठीक है, या फिर एज ए वर्ब यूज हो रहा है, किसी काम के तरीके से यूज हो रहा है, तो वो gerund है। अगर वो किसी जो वर्ड है वो आईएनजी वाला, अगर वो किसी वर्ड की खासियत मतलब किसी नाउन की खासियत बता रहा है वो वर्ड, तो वो क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है। ये बात तो देखो आपको याद रखनी ही पड़ेगी, इसके बिना तो काम नहीं चलेगा आपका, क्योंकि नहीं तो फिर सारा मिक्स कर दोगे आप, gerund को प्रेजेंट पार्टिसिपल बना दोगे, प्रेजेंट पार्टिसिपल को gerund बना दोगे। अब एग्जाम्पल देखो, swimming is a good sport. अब देखो वैसे तो अगर आप देखा जाए आईएनजी आपने देखा है बचपन से, आप ग्रामर कर रहे हो तो आईएनजी वर्ब की फॉर्म में लगता है ना, लेकिन यहाँ पे आईएनजी तो स्टार्टिंग में लगा हुआ है, तो इस टाइम ये क्या बन गया, नाउन बन गया। तो जब ये नाउन बन गया आईएनजी, तो इस समय क्या है, ये gerund है, ठीक है। He is fond of swimming, यहाँ पे जो ये gerund है एज ए वर्ब यूज हुआ है कि उसको स्विमिंग का शौक है, है ना, तो यहाँ पे एज ए वर्ब यूज हो रहा है तो ये क्या हो जाएगा, ये भी gerund है। Smoking is harmful for health, यहाँ पे नाउन यूज हुआ है तो ये भी gerund है। You should give up smoking, यहाँ पे एज ए वर्ब यूज हुआ है, तो दोनों ही फॉर्म में यूज हो सकता है आपका, एज ए वर्ब भी और एज ए नाउन भी। तो उसकी सिचुएशन में जो आईएनजी फॉर्म है जो वर्ब के साथ, वो क्या बन जाती है, gerund बन जाती है। फिर प्रेजेंट पार्टिसिपल में देखो आप, जैसे people ran towards the burning house है, तो यहाँ पे भी आईएनजी बर्निंग हाउस, लेकिन यहाँ पे हाउस कैसा है, बर्निंग, मतलब हाउस की क्वालिटी बता रखी है, तो हाउस की क्वालिटी प्रेजेंट कर रहा है ये वर्ड, तो इसलिए क्या है, ये वर्ड क्या बन जाता है, gerund नहीं बन के क्या बन जाता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल बन जाता है बच्चे। फिल्म कैसी है, इंटरेस्टिंग है, तो इंटरेस्टिंग उसकी खासियत होगी, तो ये क्या हो जाएगा, Present participle. Working lady, lady कैसी है? वर्किंग है, तो वर्किंग क्या हो जाएगा आपका? Present participle. ट्रेन, ट्रेन कैसे है? रनिंग, तो रनिंग क्या हो जाएगा? प्रेजेंट पार्टिसिपल हो जाएगा आपका। ठीक है, तो gerund में आपने क्या देखना है कि एज ए नाउन यूज होता है या एज ए वर्ब यूज होता है। प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है? एज ए एडजेक्टिव होता है। ये दो ही बातें आपको याद रखनी है, इससे आपकी एक भी मिस्टेक नहीं होगी। फिर अब जैसे आपको एक्सरसाइज दी गई है बच्चे, इसमें आपको क्या बताना है कि complete the following sentence by putting the given verb into gerund present participle. आपने वर्ब की फॉर्म फिल करनी है आईएनजी, फिर मेंशन करने के बाद जैसे gerund यूज किया है, एज ए प्रेजेंट पार्टिसिपल आपने यूज किया है। जैसे Naman likes eating oranges but he dislike peeling them, तो दोनों ये ईटिंग और पीलिंग तो आप कर ही दोगे क्योंकि सब में आईएनजी लगाना है, लेकिन ईटिंग यहाँ पे एज ए वर्ब है तो gerund हो जाएगा और पीलिंग भी वर्ब हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा? gerund हो जाएगा। They saw a girl carrying a basket of flowers, ठीक है, carrying as a verb use हो रहा है ये, तो ये क्या हो जाएगा? gerund हो जाएगा। They had a drink of the sparkling water, ठीक है, कैसा वाटर है? स्पार्कलिंग वाटर, तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका? प्रेजेंट पार्टिसिपल हो जाएगा। Saumya began reading a novel yesterday, तो रीडिंग अ नॉवल आपका सिंपल gerund हो जाएगा। A lying witness ought to be punished, ठीक है, लाइंग विटनेस, तो यहाँ पे जो विटनेस कैसा लाइंग है तो यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल हो जाएगा। The creaking door awaken the dog, creaking हो जाएगा, क्रीक डोर कैसा क्रीकिंग, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा ये present participle. Boys start doing the exercise now, यहाँ पे डूइंग वर्ब है तो यहाँ पे एज ए वर्ब यूज हो रहा है आईएनजी की फॉर्म, तो gerund होगा। Their team played a losing game, ठीक है, तो देखो प्लेड तो ऑलरेडी वर्ब आ गया, तो कैसा गेम है? लॉसिंग गेम है, हारने वाला गेम, तो ये प्रेजेंट पार्टिसिपल हो जाएगा। A rolling stone gathers no moss, ठीक है, स्टोन कैसा रोलिंग, तो खास क्वालिटी है तो प्रेजेंट पार्टिसिपल हो जाएगा। Rohit hates going out in the rain, तो एज ए वर्ब यूज हो रहा है तो gerund हो जाएगा। Stop writing as soon as I tell you, stop writing as a verb use हो रहा है तो यहाँ पे gerund होगा। The plumber replace a leaking pipe, pipe कैसा लीकिंग, तो यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल यूज हुआ है जो वर्ब की फर्स्ट में आईएनजी है। Namit began looking for the missing papers, ठीक है, बिगेन लुकिंग, लुकिंग यहाँ पे एज ए वर्ब है तो gerund है। For the missing papers, paper कैसे मिसिंग है तो प्रेजेंट पार्टिसिपल हो जाएगा। Many children like coming to school by bus, तो कमिंग यहाँ पे एज ए वर्ब है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे gerund हो जाएगा। Thank you for lending me your English grammar book, ठीक है, कि इंग्लिश ग्रामर बुक लाने के लिए, तो लैंडिंग यहाँ पे एज ए वर्ब यूज हो रहा है तो क्या हो जाएगा आपका ये gerund हो जाएगा। तो इस तरीके से आपने करने हैं। फिर उसके बाद आपका क्या है कि बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, इसके बेस पे ही आपकी जो सेकंड और थर्ड एक्सरसाइज है वो कंप्लीट होगी। gerund के आगे ना आपका जो मतलब कि जो भी नाउन है उसे पहले आपका क्या हो जाएगा पजेसिव फॉर्म आएगा, सॉरी आएगा, नॉट नॉट द ऑब्जेक्टिव, मतलब कोई भी ऑब्जेक्टिव फॉर्म नहीं आएगा, ठीक है।
तो ये ध्यान रखना। अब बात आती है कि पजेसिव फॉर्म हमें पता होना चाहिए कि पजेसिव फॉर्म होता क्या है। तो पजेसिव फॉर्म में क्या होता है बच्चे, जैसे मी है, आई का, जैसे मैं यहाँ पे एक मिनट मेंशन कर देती हूँ, जैसे आई आपका नोमिनेटिव केस हो गया, ठीक है, माई आपका क्या हो गया, पजेसिव केस हो गया, और मी क्या होता है, ऑब्जेक्टिव केस होता है। यू का आपका क्या होता है, यू और ऑब्जेक्टिव केस होता है, और यू फिर आपका ऑब्जेक्टिव केस होता है, और इसमें आपका ही, हिम, हिज होता है। अब यहाँ पे मैं लिख देती हूँ नॉमिनेटिव और पजेसिव और ऑब्जेक्टिव, ठीक है। तो ये हिज होता है और ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, हिम होता है। ये आपको याद रखना होता है। वी का क्या होता है आपका, अवर होता है पजेसिव, और इसका अस क्या होता है, इसका अस क्या होता है, सॉरी अवर क्या होता है पजेसिव, और अस क्या होता है ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक है। दे का आपका, दे का नॉमिनेटिव होता है और देयर आपका पजेसिव हो जाएगा, और देम आपका क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव केस हो जाएगा। ये ध्यान रखना आपने, ठीक है। फिर आपका बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। अब से मी नहीं आएगा, माई आ जाएगा आपका कमिंग से पहले, ठीक है। हिम नहीं आएगा, हिज आएगा। एग्जाम्पल में देख लो एक बार आप, फिर क्लियर हो जाएगा थोड़ा। हिम नहीं आएगा आपका, हिज आएगा बीच में, दैम नहीं आएगा, देयर आएगा, ठीक है। मोहन नहीं आएगा, नेम से आगे अपोस्ट्रोफी लगा के ऐसा आएगा, ठीक है। देखो अब सिंपल आपको ध्यान रखना है कि I N G, I N G से पहले आपने क्या एक्सरसाइज होगी कि आपने ऑब्जेक्टिव केस लगाना, पजेसिव केस लगाना। यू का क्या हो जाएगा, यू आर हो जाएगा, बिल्कुल आपको दो मिनट नहीं लगेंगे। मोनू है तो मोनू का अपोस्ट्रोफी लगा के एस लग जाएगा, यू है तो आपका क्या आ जाएगा, यू आर. बस शर्त क्या है कि आपको याद करना पड़ेगा, अभी ये याद करने के ऊपर है। अस का क्या हो जाएगा, अवर हो जाएगा, यू का क्या है, यू आर हो जाएगा, और अस का क्या है आपका अवर हो जाएगा, अस का फिर आपका अवर हो जाएगा, नमे का नमयाज हो जाएगा, मी का आपका माई हो जाएगा बच्चे, यू का क्या हो जाएगा, यू आर हो जाएगा। सो सिंपल, ठीक है। ये अगर देखो आपको थोड़ा सा याद करने की जरूरत है, बिल्कुल भी एक भी गलत नहीं होगा आपका। इसमें क्या करना है, gerund लगाना आपने पहले, तो कम का कमिंग हो जाएगा, यू का क्या हो जाएगा, यू आर. इसी तरीके से ईट तो ईटिंग, देखो gerund लगाना है तो दैट मीन्स आपको I N G सब में लगाना है। सिंपल। माई आई का आपको आपने भी अभी याद किया, आई का क्या हो जाएगा, मी, ईट का ईटिंग। अब मेरे साथ बोलो, साथ के साथ बोल बोल के आपको भी याद हो जाएगा। शी है तो हर हो जाएगा, रीड है तो रीडिंग हो जाएगा, ठीक है। आपको बोलना बहुत जरूरी है क्योंकि बोलोगे कानों तक जाएगा, कानों तक जाएगा तो दिमाग में जाएगा। वी क्या है, आर हो जाएगा, और कम का क्या हो जाएगा, कमिंग हो जाएगा। Is it clear? दे का क्या हो जाएगा आपका, डैम हो, देयर हो जाएगा, और मेक का क्या हो जाएगा, मेकिंग हो जाएगा। साथ के साथ आप भी करो अपनी बुक में। आई का क्या हो जाएगा, माई हो जाएगा, सी का क्या हो जाएगा, सीइंग हो जाएगा आपका। यू का क्या है आपका, यूअर हो जाएगा, ट्राई का आपका ट्राइंग हो जाएगा। फिर आई का क्या हो जाएगा, माई हो जाएगा, और पॉइंट आउट का पॉइंटिंग आउट हो जाएगा आपका, राइट। फिर ही का आपका क्या हो जाएगा, हिज हो जाएगा, फॉरगेट का फॉरगेटिंग हो जाएगा आपका। देन आपका आई का माई हो जाएगा, एंड रीड का क्या हो जाएगा, रीडिंग हो जाएगा, ठीक है। तो it is the end of your chapter. बहुत सिंपल है लेकिन ध्यान देने की जरूरत है। देखो जो चीज़ याद करनी होती है वो तो सभी को याद करनी पड़ती है, उसके लिए कोई और हमारे पास और तरीका नहीं है, वो तो करना ही पड़ता है। लेकिन रूल याद करने के बाद आपको ईजिली आपकी कोई भी एक्सरसाइज इस बुक में से है या कोई भी और भी पब्लिकेशन है तो वो सब सॉल्व कर दोगे, रूल आपको याद करने ही पड़ेंगे।
अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, और अगर आपको कोई डाउट है तो you can write in a comment section. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, अगर कर रखा है तो बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में। Till then be happy, keep studying, bye bye.